नमस्कार दोस्तों, Aditya Electronics Works में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक पंखा का स्टेटर है और इसका कैबिनेट है और आज इसका वायरिंग मैं कनेक्शन करने वाला हूँ। और इसमें आज मैं बताने वाला हूँ एक कंडेंसर को पंखे के साथ कैसे कनेक्शन किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इससे आपको स्टेप बाय स्टेप पंखा सेट करने का पूरा विधि बताया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ और चैनल से जुड़ने के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए दोस्तों आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले एक कंडेंसर है। दोस्तों कंडेंसर को कैसे चेक किया जाता है, दोस्तों ये थोड़ा सा लाइन से काम करने वाला चीज़ है, चालू लाइन पे, तो ये काम थोड़ा सा सावधानी से करनी होगी। तो दोस्तों मैं सबसे पहले कंडेंसर को चेक करने के लिए सिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, डायरेक्ट तो कंडेंसर का दो तार होते हैं, इसको डायरेक्ट मेन लाइन 220 पे डाल देनी है, थोड़ी सी डाल के रखनी है और अब यहाँ पे वापस से इसको स्पार्क करनी है। शॉर्ट करने पर ये वो चिंगारी बनती है दोस्तों। अगर ये धीरे चिंगारी बन रही है तो कंडेंसर का पावर ख़त्म हो चुका है और चिंगारी तेज़ बन रही है तो कंडेंसर का पावर है, ये चलेगा अभी। तो ये देखिए मैं दिखाता हूँ दोबारा से। ये देखिए दोस्तों, इसका स्पार्क बहुत तेज़ हुआ और ये कंडेंसर अभी ठीक है, तो इसे हम कनेक्शन इसमें कर सकते हैं। आइए दोस्तों अब मैं इस चेक करने के लिए सिखाता हूँ। जैसे कि कोई भी पंखा रहता है, आप इसे स्टेटर पे जैसे बंधवा के लाते हैं, मशीन से बंधवा के, या आप हाथ से ही बांधते हैं, तो यहाँ पे चेक करना होता है ये सही है या ख़राब है। दोस्तों यहाँ पर चार wire हैं, देखिए दो ब्लैक दो रेड। यहाँ पर दोस्तों दो कॉयल होते हैं, स्टार्टिंग कॉयल और रनिंग कॉयल। तो यहाँ पे दोस्तों ये ब्लैक वाला मान लीजिए अगर रनिंग कॉयल का है तो रेड वाला स्टार्टिंग कॉयल का होगा। दोस्तों ये दोनों आपस में कंटिन्यूटी रेंज पे बतानी चाहिए। अगर मैं यहाँ पर सीरीज बल्ब से चेक करूँगा तो बल्ब हल्की वोल्टेज में जलनी चाहिए तो ये सही है, और पूरा वोल्टेज में जलेगा तो ये कॉयल शॉर्ट हो सकती है, और बिल्कुल नहीं चलेगा तो समझिए कॉयल बीच से कहीं कटा हुआ है। आइए दोस्तों मैं इसे भी चेक करके दिखाता हूँ। दोस्तों आप बल्ब का ब्राइट को देखिएगा, और ये आप एलईडी बल्ब से नहीं कर सकते दोस्तों, केवल ये प्रकाश बल्ब से ही होता है, क्योंकि एलईडी बल्ब में सर्किट आ जाती है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारा सीरीज वाला सॉकेट ये है। यहाँ पर ये देखिए मैं आपस में इन लोग को टच करके दिखाता हूँ। ये देखिए फुल ब्राइट में जल रहा है, ये अभी शॉर्ट है आपस में। अब इसे मैं कॉइल से चेक करता हूँ। ये देखिए रेड को रेड के साथ हल्का कम ब्राइट में जला, ये देखिए अभी जला सो, और ये देखिए शॉर्टिंग में, शॉर्टिंग में ज़्यादा ब्राइट जलता है, कॉइल में कम ब्राइट जलेगा। अब ब्लैक वाले को चेक करते हैं।
यहाँ पे कॉइल सही है दोस्तों। अब दोस्तों एक बार चेक कर लेते हैं ये बॉडी के साथ, बॉडी के साथ कहीं लीक होगी तो पर बल्ब जल जाती है। ये देखिए एक बार पे रेड पे सटाया हूँ, एक बॉडी पे सटा रहा हूँ, शॉर्टिंग नहीं है। यहाँ पे एक बार ब्लैक को शॉर्टिंग चेक कर लेते हैं, ब्लैक पे भी कोई शॉर्टिंग नहीं है। आए दोस्तों सबसे पहले मैं इसे कैबिनेट में डालता हूँ, उसके बाद इसको कनेक्शन करेंगे। दोस्तों यहाँ पर पंखा को लगाते टाइम ये देखिए एक स्प्रिंग आती है, इसे यहाँ लगाना है और फिर इसे बेयरिंग के साथ लगा देना है। ये बिल्कुल सही है। अब इसके ऊपर वाले डाले को बिठाते हैं। ये डाला है, ये देखिए डाला अच्छा से खप चुका है। दोस्तों यहाँ पे ये देखिए हमने तीन बोल्ट को लगा लिया है हल्के, अभी ये देखिए अभी हल्का नट में ही है, अभी इसको टाइट हम नहीं किए हैं। और इसको ऊपर से पहले देखना है फ्री घूमना चाहिए। ये देखिए मैं अगर इस शाफ्ट को पकड़ता हूँ तो ये पंखा फ्री घूमना चाहिए। ये देखिए अगर फ्री घूम रहा है तो इसके इन तीन बोल्ट्स को अच्छे से टाइट कर दीजिए और फिर इसमें कनेक्शन पर आएंगे। फ़िलहाल हम इसको टाइट कर लेते हैं, लेकिन टाइट करने से पहले ध्यान दे लेना है ये पंखा फ्री घूमनी चाहिए। फ्री नहीं घूम रही है तो उसे पहले देख लेना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमने कि इन तीन बोल्ट्स को पूरे अच्छे से टाइट कर दिए हैं। ये देखिए बिल्कुल की भी गैप नहीं है। और अब इसे मैं पकड़ के दिखाता हूँ इस शाफ्ट को, बिल्कुल ये फ्री चल रही है। ये देखिए कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों इस पर हमें कंडेंसर का कनेक्शन करना है, तो उसके लिए सबसे पहले हम इस क्लिप को इसमें लगा लेंगे। दोस्तों इस पंखे में जैसे कि आप देख लीजिए दो काला और दो लाल तार हैं, तो इन दोनों में से मैं पहले दो तार को हम एक लाल और एक काला को पकड़ के और कॉमन बना देंगे। ये देखिए ये हमारा बन गया कॉमन तार। इस पे डायरेक्ट एक माइनस की तार दे देंगे जो कि 220 से आएगी, और यहाँ पे बन बचेगी दो wire, एक ब्लैक और रेड। तो इन दोनों में से मैं ये कंडेंसर आ जाएगा। ये देखिए एक को रेड के साथ और दूसरे को ब्लैक के साथ कनेक्शन कर देंगे। और अब दोस्तों यहाँ पे हम लाइन डाल के देखेंगे हमारा पंखा अगर, तो दोस्तों यहाँ पर हम पंखे को घुमाएंगे और अगर इसका डायरेक्शन चेंज हो जाए, जैसे कि राइट में घूमनी चाहिए और अगर लेफ़्ट में घूम रही है तो कुछ नहीं करना। जैसे कि मैं यहाँ पर एक कनेक्शन कर रहा हूँ, कॉमन पे एक कनेक्शन डालते हैं। मैं इस पर स्लिप चढ़ा देता हूँ और ये एक wire जो बचा, इस एक wire को कंडेंसर के किसी एक पॉइंट के साथ जोड़नी है। फ़िलहाल मैं ब्लैक के साथ जोड़ रहा हूँ। अगर इसका डायरेक्शन उल्टा रहा तो बस इस लाइन को खोल के इस पे डाल देनी है, ये सही चलने लगेगा। तो फ़िलहाल इसको फ्री छोड़ना पड़ेगा क्योंकि एक को फ्री छोड़ना पड़ता है। और अब यहाँ पे भी एक स्लिप डाल देंगे। ये जो बचा एक wire, इसे कहीं डाल के भी छोड़ देते हैं फ़िलहाल में, नहीं तो इसको ओपन ही छोड़ देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैं इस पर लाइन डालने जा रहा हूँ। अब देखिए इसको हम सबसे पहले सीरीज से ही चला के देखेंगे। ये देखिए सीरीज में पंखा कम चलेगा और डायरेक्ट जब इसको डायरेक्ट टू ट्वेंटी पे चलाएंगे तो ये ठीक स्पीड में चलेगा। दोस्तों हमारा पंखा भी उल्टा डायरेक्शन में चल रहा है, ये देखिए इस टाइप में चल रहा है और पंखे चलना चाहिए इस टाइप में। तो यहाँ पर हमारा पंखा उल्टा चल रहा था दोस्तों। अब मैं दिखाता हूँ इसका कनेक्शन सही करके। ये देखिए कंडेंसर के साथ ये वाला wire था, तो इस wire को सबसे पहले हम स्लिप से निकालेंगे और अब इस wire को इस पे डाल देंगे रेड वाले पे। इस बार ये बिल्कुल सही डायरेक्शन में चलेगा। अब दोस्तों इसे हम चालू करके दिखाते हैं। ये देखिए अभी ये बिल्कुल सही डायरेक्शन में चला।
तो दोस्तों अब यहाँ पे आप देखिए इसका फाइनल कनेक्शन हो चुका है। ये देखिए जो कि कंडेंसर का कनेक्शन था, यहाँ पे कंडेंसर से जो कि जो पीला wire आए थे, तो जो रेड के साथ आया था उसको हमने लाइन के साथ दिया है, और जो ब्लैक के साथ आया था यहाँ पे ये देखिए ये ब्लैक और पीला है, इसको हमने ओपन छोड़ा है, बिल्कुल ओपन। और जो यहाँ पर कॉमन तार थे रेड और ब्लैक जो कि अंदर कॉइल से आए थे, दोनों का कॉमन तार थे, उसे मैं डायरेक्ट लाइन दिया हूँ। ये देखिए प्लस माइनस या माइनस प्लस कुछ भी कर सकते हैं, ऐसी पे ऊपर नीचे होते रहता है। अब दोस्तों मैं इसे एक बार चला के दिखा देता हूँ। तो ये रहा हमारा लाइन कोड, मैं इस पर लाइन दे देता हूँ। ये बिल्कुल सही डायरेक्शन में घूम रहा है। तो यहाँ पर अगर कोई दोस्त को कनेक्शन में कोई दिक्कत हो आप कमेंट करके कह सकते हैं, मैं उसको भी कवर करने का प्रयास करूँगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और इसी तरह के इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों मैं फिर मिलता है इसका नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, आप लोग अपना ख्याल रखें।